हेलो फ्रेंड, मैं अनुप आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल प्रोग्रामर Platform पर। सो फ्रेंड, आप कैसे हैं? आई होप बहुत अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो चलिए फ्रेंड, आज का हम लोग सेशन स्टार्ट करते हैं जो कि है एमसीक्यू प्रैक्टिस सेट 5। हमने 1 2 3 4 देख लिया था। जो भी इस चैनल में नए हैं वो 1 2 3 4 जरूर देख ले और वीडियो तो एंड तक देखे, क्योंकि आज मैं जो बताने वाला हूँ उसमें आज बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाया हूँ 2022 के सेट का। तो आई होप आपको पसंद आएगा और आप इस चैनल में बने रहें। चलिए एंड तक देखना ना भूलें, एंड तक देखिए आप लोग। आगे बढ़ते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन हम लोग 60 तक क्वेश्चन देख लिए थे, आज से 61 से स्टार्ट होगा, ठीक है। 200 का सेट चल रहा है, ओके। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे, ठीक है। In C plus plus is an extension to dash programming language. पूछा जा रहा है सी प्लस प्लस का एक्सटेंशन कौन सा है, Pascal, Java, C and B. आपको अच्छे से पता होगा कि सी से ही सी प्लस प्लस बना है, तो सी को सी प्लस प्लस का एक्सटेंशन भी कहा जाता है। तो आप जो ऑप्शन सी बोल रहे हैं वो सही है, बाकी लोग गलत है, तो आप लोग उसको आंसर को सुधार लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। 62 number, main is a N. देखो अब ऐसा मत बोलना है सर आप बार बार रिपीटेड क्वेश्चन ला रहे हो। आपका मैं 2022 का सेट लाया हुआ हूं आज भी, ठीक है। इसके पहले जो था वो 2022 का सेट था, लेकिन जो बच्चे कंपार्ट जिसका लग जाता है Computer Science में उसका क्वेश्चन था, ठीक है। और ये जो 2022 का आज मैं लाया हूं, ये जो क्वेश्चन है ये आपका फा-, ये आपका डायरेक्टली जो क्वेश्चन आया हुआ था मेन एग्जाम में उसका है, ठीक है। तो मैं कोई रिपीटेड क्वेश्चन नहीं, जो एग्जाम में आया हुआ वही मैं बता रहा हूँ, बस मैं उसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ठीक है। तो main is a N, main, main क्या है, ऑब्जेक्ट है, फाइल है, फंक्शन है, नन ऑफ दिस. आपको पहले ही बता चुका हूँ कि ये ब्रैकेट कभी भी आपको देखने को मिलेगा तो आप समझ जाना वो एक फंक्शन है। तो main is a function, okay. तो जो भी सी बता रहा है वो सही है, बाकी लोग गलत है। थर्ड में ये if a function does not return that then its return type is. अगर आपका जो फंक्शन है उसमें आप वैल्यू को रिटर्न नहीं लेना चाहते हो, आप वैल्यू को रिटर्न नहीं लेना चाहते हो, तो उसमें क्या आप लगाओगे, वॉइड लगाओगे, इंट लगाओगे, फ्लोट लगाओगे, नन ऑफ दी लगाओगे। आप लगाओगे वॉइड। वॉइड का मतलब होता है एम्प्टी, ठीक है। आपको पता होगा कि हम लोग वॉइड मेन लगाते हैं, लगाते हैं वॉइड मेन। तो वॉइड मेन क्यों लगाते हैं, क्योंकि मेरा मेन फंक्शन में हमको रिटर्न वैल्यू नहीं चाहिए। तो आपका क्वेश्चन यहाँ ये भी बन सकता था, वॉइड को क्या बोलते हैं, वॉइड को एम्प्टी बोलते हैं, ओके, या नल वैल्यू बोलते हैं। तो आप लोग यहाँ भी ये क्वेश्चन को ध्यान रखना, ठीक है। तो जो भी ऑप्शन ए में किए होंगे वो सही है, बाकी लोग गलत है। आगे बढ़ते हैं। 64 number, data item that never change their value during an program run is. मतलब सिंपल से पूछ रहा है कि जब हम प्रोग्राम को रन करते हैं तो किसका वैल्यू चेंज नहीं होता है, कीवर्ड्स का, आइडेंटिफायर का, लिटरल्स का, ऑपरेटर का। मैं सिंपल से बता दूं, ये आपका लिटरल्स का ही डिफिनेशन है जिसको हम कभी चेंज नहीं कर सकते हैं। जब हम लोग प्रोग्राम को रन करेंगे तो अगर 1 है तो 1 कभी चेंज नहीं हो सकता है, ठीक है। तो उसको हम लोग लिटरल्स कहते हैं। अगर लिटरल्स के बगल में कांस्टेंट लिखा होता तो भी मेरा सही होता, कांस्टेंट बोलो या लिटरल्स बोलो, बात बराबर है, ठीक है, ओके क्लियर। तो लिटरल्स यहाँ पे डिफिनेशन बोला जा रहा है, जिसका वैल्यू हम लोग प्रोग्राम में रन करते समय चेंज नहीं होता है उसको लिटरल्स कहते हैं, और जिसका वैल्यू चेंज हो जाएगा उसको हम लोग वेरिएबल कहते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। 65 number, backslash A is used for. मैं कल भी आपको बताया था backslash A, backslash T, backslash N इसके प्रीवियस क्लास में, तो आप उसको जरूर देखें। इसका आंसर होगा ऑडिबल साउंड। ऑडिबल साउंड लिखा रहा है या रिंग बेल लिखा रहा है, बात बराबर है। देख लो, आपको बस यहाँ कंफ्यूजन करने के लिए ऐसा ऐसा क्वेश्चन लाया जा रहा है, नेम चेंज करके दिया गया है कि बच्चा कंफ्यूज हो, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि आप प्रोग्रामर Platform के साथ जुड़े हुए हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं 66 number, which of the following is are valid character literals, ठीक है। कैरेक्टर लिटरल्स क्या होता है भैया? कैरेक्टर लिटरल्स का आपको डिफिनेशन भी पता है कि जिसमें हम लोग सिंगल कैरेक्टर लेते हैं, ठीक है, और जिसमें सिंगल कोट्स रहता है, मतलब सिंगल कोट्स के अंदर अगर हम ए लिखे, सिंगल कोट्स के अगर हम बी लिखे, तो ये मेरा सिंगल कैरेक्टर कांस्टेंट है। अब सिंगल कोट्स पे तो लिखा है, लेकिन यहाँ पे ए बी सी लिखा है, ये गलत हो गया, ये A B C double quotes में गलत हो गया। ऑप्शन सी जो बोल रहा है वो सही है, बाकी लोग गलत है। अगर पूछता ये जो ए बी सी लिखा हुआ ये क्या है, तो इसको हम लोग बोलेंगे स्ट्रिंग कांस्टेंट। क्या बोलेंगे इसको हम लोग? स्ट्रिंग कांस्टेंट। क्लियर यहाँ तक? चलो आगे बढ़ा जाए। चलो 67 नंबर देखिए, in C plus plus a single line comment begin with, क्या बोल रहा है इसमें कमेंट लाइन पूछ रहा है। अगर आपको कमेंट लाइन करना है तो देखो स्लैश डिवीजन ये होगा नहीं, ऑप्शन बी डबल स्लैश से कमेंट लाइन बोला जाता है, ठीक है। तो आप लोग याद रखना कमेंट लाइन किसमें आता है, डबल स्लैश। ओके क्लियर, तो ये भी आपका आपको मिल गया होगा अच्छे से आंसर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अब pointer is a variable that hold. Pointer, पहले तो पॉइंटर का लोकेट आपको ऐसे पहचानना पड़ेगा, जहां स्टार देखेंगे, अगर स्टार ए देख लिए तो आप समझ जाना यहाँ पॉइंटर का यूज हो रहा है। अब पॉइंटर क्या करता है, ये memory address of another variable को लोकेट करता है, ठीक है। एरे क्या करता है, array it contiguous memory allocation, it contiguous memory allocation, ठीक है। अगर एरे के बारे में पूछा जाए तो वो मेमोरी को एलोकेट करता है, क्या करता है, एलोकेट करता है, ठीक है। एरे मेमोरी को एलोकेट करता है और पॉइंटर क्या करेगा, मेमोरी को एड्रेस करेगा। क्लियर है? तो जो भी 68 नंबर बताया ना ए वो सही है, बाकी लोग गलत है, तो आप लोग सुधार लीजिएगा, ठीक है। चलो अब यहाँ पे देखो एक क्वेश्चन आया हुआ है, इसमें आपका क्वेश्चन जो आया हुआ वही मैं क्वेश्चन लाया हूँ। देखो ये क्वेश्चन दिया, इसका आंसर क्या होगा। देखो जे का वैल्यू 5 है, ठीक है, इसमें आपको क्वेश्चन दिया गया है 5 इंटू प्लस प्लस जे, ठीक है।
और इस साइन को मॉडुलस का साइन करते हैं सिक्स। अच्छा फाइव तो रहा, इंटू रहा, ठीक है। अब देखो प्लस प्लस जे है, जे अभी फाइव है तो जब प्लस प्लस जे होगा, एक प्लस को वन मानेंगे, ठीक है। तो वन प्लस जे क्या होगा, मतलब जे का वैल्यू फाइव है तो वन प्लस फाइव क्या होगा, सिक्स होगा, मतलब फाइव इंटू सिक्स हो गया, ठीक है, मॉडुलस सिक्स, ओके। तो फाइव सिक्स या थर्टी होगा, मॉडुलस सिक्स। अच्छा देखो जब थर्टी डिवाइड सिक्स करते हैं ना तो मेरा फाइव आंसर आएगा, जब थर्टी मॉडुलस सिक्स करेंगे ना तो मेरा जीरो आंसर आएगा, ठीक है। मॉडुलस का मतलब रिमाइंडर वैल्यू, यहाँ ध्यान दो, अगर हम सिक्स से थर्टी को डिवाइड करते हैं तो सिक्स फाइव या थर्टी होगा। जब हम लोग डिवाइड का सिंबल लेंगे ना तो फाइव आंसर आएगा, जब मॉडुलस का सिंबल लेंगे तो जीरो आंसर आएगा। मतलब मॉडुलस मेरा रिमाइंडर वैल्यू को एलोकेट करता है, मेमोरी को बताता है रिमाइंडर वैल्यू को। तो जो भी ऑप्शन बी आंसर लाए होंगे वो सही लाए होंगे, बाकी लोग गलत लाए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग ध्यान देना, अगर यहाँ पे ऑप्शन में फाइव रहता ना तो आप लोग सब फाइव में चल जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे आप लोग हड़बड़ी में नहीं बनाइएगा, एकदम अच्छे से बनाइएगा, क्योंकि ये सब क्वेश्चन आपका आया हुआ है। तो आई होप अच्छा लग रहा हो। अगर इस चैनल में जो भी नए हैं तो इस चैनल में आप जरूर जुड़िए, सब्सक्राइब कीजिए, बेनिफिट होगा आपको। नेक्स्ट हम लोग आगे सेशन में बढ़ रहे हैं, आगे क्वेश्चन में, ओके, ठीक है। लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। In C plus plus array index start from, ठीक है। देखो मान लो एरे, मान लो ए हम फाइव लिए, ठीक है, तो ये इसका इंडेक्स कहाँ से स्टार्ट होगा, zero one two three four, मतलब स्टार्टिंग पॉइंट क्या होगा, zero, ending point N minus one, ठीक है। तो इसका आंसर जो भी बी बोल रहे हैं वो सही है, वो बाकी लोग गलत है। तो अब बी तो पहले ही यहाँ पे आंसर आ गया था, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Seventy one number, what is the output of the following code fragment. इसमें आउटपुट पूछा। अब इसमें बहुत सारे लोग बोलेंगे ना कि वन से टेन आएगा, जो कि आपका गलत हो जाएगा, कूदिएगा। क्यों? देखो लूपिंग में आपका यहाँ पे सेमी कॉलन डाला हुआ, ध्यान से देखो सेमी कॉलन का मतलब क्या होता है। सेमी कॉलन अगर लूपिंग में लगता है ना, अगर लूपिंग में नहीं लगा तो ऐसे चलेगा वन टू थ्री फोर कुछ ऐसे चलेगा, ठीक है। लेकिन अगर सेमी कॉलन लगा है ना तो वन से जब टेन तक आप चल रहे हो ना तो वो डायरेक्ट टेन में चल जाएगा। लूपिंग में अगर सेमी कॉलन लगता है इसका मतलब क्या हुआ, लूप को आप टर्मिनेट कर दिए, इसका मतलब क्या हुआ कि आप जहां टर्मिनेट किए हो, मतलब एंड पॉइंट बताए हो, वहीं पे जाके लूप खड़ा हो जाएगा, ठीक है। और इसमें आपका यहाँ पे छूट रहा था, यहाँ पे लिखा रहेगा सी आउट आई, आई को सी आउट करने बोलेगा, ठीक है, आई सी आउट आई, तो आई में वैल्यू क्या आएगा, टेन आएगा। क्यों? क्योंकि मैं वन से टेन तक चलने वाला था, लेकिन मेरे पास सेमी कॉलन लगा हुआ है, इसका मतलब हम डायरेक्ट एंड पॉइंट में पहुंच जाएंगे और एंड पॉइंट मेरा आंसर होगा जो आई हमको दिखाने बोल रहा है, ठीक है। अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए ये चीज़, क्योंकि ये चीज़ आपको पूछ सकता है। क्यों? क्योंकि पूछा हुआ पिछले साल दो हज़ार बाईस में पूछा हुआ है, तो ये आपको डेफिनेटली पूछेगा, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा। देखो ऑब्जेक्टिव क्या है, ऑब्जेक्टिव आपका कॉमन सेंस को चेक किया जाएगा, आप कितना अच्छे से पढ़े हो और कितना डीपली पढ़े हो, उसको आपको निकाल कर ऑब्जेक्टिव बनाए। सब्जेक्टिव इजी होता है ऑब्जेक्टिव से, क्यों? क्योंकि ऑब्जेक्टिव में आपका अंदर से पूछता है, सब्जेक्टिव में एक फिक्स होता है, कीवर्ड्स पूछेगा, आइडेंटिफायर पूछेगा।
लेकिन ऑब्जेक्टिव में कहीं से भी क्वेश्चन को निकाल के वो सेट कर सकता है, इसीलिए ऑब्जेक्टिव इजी नहीं है, आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। आज हम लोग 75 क्वेश्चन तक करेंगे, फिर हम लोग 200 क्वेश्चन जल्दी पहुंच जाएंगे। आपके पास एक अच्छा क्वेश्चन आपके पास पैकेज मिल जाएगा जिसको आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हो। फिर आपका हम लोग मॉक टेस्ट स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आप लोग जरूर अपने फ्रेंड लोग को शेयर करें जो Computer Science लिए हुए हैं। In C plus plus programming S T R C M P function is use for, देखो S T R C M P का फंक्शन का यूज क्या होता है, कंपेयर टू स्ट्रिंग, ठीक है। अगर पूछेगा एस टी आर लेंथ तो वो लेंथ के लिए यूज होगा। अगर पूछेगा एस टी आर कैट, ठीक है, एस टी आर कैट, तो ये स्ट्रिंग कॉर्डिनेशन के लिए होगा, कॉन्कैटिनेशन के लिए होगा, ठीक है। ये पिछले क्लास में भी बताया है, ठीक है, इसलिए हम बार बार बोल रहे हैं बैक क्लास जरूर देखें। Which of the following is, is extraction operator in C plus plus. अब सबका हो जाएगा बत्ती गुल, इस क्वेश्चन को देख के बत्ती गुल हो जाएगा। याद रखना एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर आपका ये सी वाला होता है, ऑप्शन सी में जो ये साइन है ना, ये एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर होता है, ठीक है। तो बहुत ऑब्जेक्टिव में ऐसा ऐसा चीज भी आएगा जो आपके बनने लायक नहीं होगा, जो आप अगर प्रैक्टिस किए हैं तो जरूर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आता है which is not a loop structure. ये मैं पहले ही बता दिया हूँ, रिपीट अनटिल नहीं होता है, वाइल do while for होता है, ठीक है। तो ये इसमें आपको कुछ बताने का हमको नहीं लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग आते हैं जो कि अंतिम क्वेश्चन होगा, which of the following is not a features of C plus plus. C plus plus का फीचर्स इसमें से कौन सा नहीं है, ठीक है। देखो भैया इनकैप्सुलेशन भी होगा, इनहेरिटेंस भी होगा, एब्स्ट्रैक्शन भी होगा। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ जो है वो आपका बुलियन एक्सप्रेशन का टॉपिक है, किसका है, बुलियन एक्सप्रेशन का, ठीक है। तो ये नहीं होगा, जो भी ऑप्शन डी बता रहे होंगे वो सही बता रहे होंगे। Thank you, आप लोग इतना देर जुड़े रहे, जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जो भी इस चैनल में नए हैं, और अगले सेशन के लिए आप लोग रेडी रहिए, ठीक है। तब तक के लिए thank you. आप लोग लाइक शेयर जरूर कर देना और कमेंट में जरूर बताना कि आपको कैसा लगा क्लास। चलो बाय।